आखिरकार लंबे इंतजार के बाद लोकसभा में नेता विपक्ष और Congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi को घर मिल चुका है। जी हां, Rahul Gandhi को पांच सुनहरी रोड पर बंगला अलॉट हो चुका है। यही वो बंगला है जहां पर Rahul Gandhi का नया आशियाना होगा। थोड़ी देर पहले Congress की नेता priyanka gandhi भी यहाँ पे पहुंची थी और यहाँ पर देखिए जो Congress का स्टाफ है खासतौर पे वो भी एक दो लोग यहाँ पे मौजूद हैं। सीपीडब्ल्यूडी के जो अधिकारी हैं वो भी यहाँ पे पहुँच चुके हैं। तो कुल मिलाकर Rahul Gandhi को एक नया घर मिल चुका है जो लंबे वक्त से इंतजार किया जा रहा था। कयास लगाया जा रहा था कि जो घर दूसरा बंगला मिलेगा हो मिलेगा, लेकिन उनको पास सुनहरी sunehri bagh रोड पर घर मिल चुका है। अब सवाल ये उठता है कि Rahul Gandhi कब यहाँ पे आएंगे। दरअसल सुरक्षा के मद्देनज़र इस बंगले को नए सिरे से अंदर जो है बनाया जाएगा, क्योंकि जेड प्लस प्रोटेक्टी है Rahul Gandhi. पहले एसपीजी हुआ करती थी लेकिन एसपीजी हटा ली गई। सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनज़र भी इस बंगले को देखा गया। उसके बाद तय किया गया कि Rahul Gandhi को ये बंगला दे दिया जाए। इससे पहले Rahul Gandhi तुगलक लेन में रहा करते थे, जहां पे 19 साल से लगातार वहां पे थे, लेकिन मानहानि केस में उनकी सदस्यता रद्द हो गई थी, लेकिन बाद में बहाल हो गई। उसके बाद Rahul Gandhi कभी वापस उस बंगले में नहीं गए। मौजूदा सूरत हाल में Rahul Gandhi अपनी मां sonia gandhi के साथ 10 जनपद पर रह रहे हैं और जब नेता विपक्ष बने तो उनको खासतौर पे जो बंगला अलॉट होना था, अब वो मौजूदा अगर हाल में देखें तो कैबिनेट मंत्री का ही बंगला उनको अलॉट होने का प्रोटोकॉल है। और इस वक्त देखिए जो सुरक्षा व्यवस्था है वो भी यहाँ पे मौजूद है, क्योंकि Rahul Gandhi का ये बंगला अलॉट हो चुका है। मौजूदा अगर सूरत हाल के हिसाब से बात करें तो ए नारायण स्वामी का अभी तक बोर्ड लगा है, लेकिन इस बोर्ड को भी हटा लिया जाएगा जब Rahul Gandhi यहाँ पे रहने आएंगे। priyanka gandhi आई थी, करीब आधे घंटे तक बंगले के भीतर रही, उन्होंने पूरा जायजा लिया, पूरा देखा कि किस रूप में किस तरीके से Rahul Gandhi के लिए ये बंगला मुफीद आ, आ, होगा। और अब देखने वाली बात यही होगी जब Rahul Gandhi, सवाल ये उठता है कि Rahul Gandhi कब यहाँ पे आएंगे। दरअसल सुरक्षा के मद्देनज़र इस बंगले को नए सिरे से अंदर जो है बनाया जाएगा, क्योंकि जेड प्लस प्रोटेक्टी है Rahul Gandhi. पहले एसपीजी हुआ करती थी लेकिन एसपीजी हटा ली गई। सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनज़र भी इस बंगले को देखा गया। उसके बाद तय किया गया कि Rahul Gandhi को ये बंगला दे दिया जाए। इससे पहले Rahul Gandhi तुगलक लेन में रहा करते थे, जहां पे 19 साल से लगातार वहां पे थे, लेकिन मानहानि केस में उनकी सदस्यता रद्द हो गई थी, लेकिन बाद में बहाल हो गई। उसके बाद Rahul Gandhi कभी वापस उस बंगले में नहीं गए। मौजूदा सूरत हाल में Rahul Gandhi अपनी मां sonia gandhi के साथ 10 जनपद पर रह रहे हैं और जब नेता विपक्ष बने तो उनको खासतौर पे जो बंगला अलॉट होना था, अब वो मौजूदा अगर हाल में देखें तो कैबिनेट मंत्री का ही बंगला उनको अलॉट होने का प्रोटोकॉल है। और इस वक्त देखिए जो सुरक्षा व्यवस्था है वो भी यहाँ पे मौजूद है, क्योंकि Rahul Gandhi का ये बंगला अलॉट हो चुका है। मौजूदा अगर सूरत हाल के हिसाब से बात करें तो ए नारायण स्वामी का अभी तक बोर्ड लगा है, लेकिन इस बोर्ड को भी हटा लिया जाएगा जब Rahul Gandhi यहाँ पे रहने आएंगे। priyanka gandhi आई थी, करीब आधे घंटे तक बंगले के भीतर रही, उन्होंने पूरा जायजा लिया, पूरा देखा कि किस रूप में किस तरीके से Rahul Gandhi के लिए ये बंगला मुफीद आ, आ, होगा। और अब देखने वाली बात यही होगी जब Rahul Gandhi आएंगे इस बंगले को देखेंगे। अभी तक Rahul Gandhi इस बंगले के भीतर नहीं गए हैं, उन्होंने मुआयना नहीं किया है, लेकिन हाँ priyanka gandhi के बाद कहा जा रहा है कि Rahul Gandhi भी आएंगे, इस बंगले को देखेंगे, उसके बाद मुकम्मल हो जाएगा कि Rahul Gandhi किस रूप में किस तरीके से बंगले के भीतर रहेंगे। हमारे सहयोगी विकास कुमार राय के साथ मोहित राज दुबे, न्यूज़ delhi.